हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ पे जो Differential Equation से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस मैंने अपलोड कर रखे हैं, तो ये जो आइटम है यहाँ पे जाके मेरे वीडियोस आप देख सकते हैं। इसमें मैं आज आपके सामने बताने वाला हूँ कि Singular Solution क्या होता है। देखो, सिंगुलरिटी जो होती है वो कॉम्प्लेक्स में भी होती है और वो Differential Equation में भी होती है, राइट। तो कॉम्प्लेक्स के भी मैं वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, तो आप वहां देख लीजिए। यहाँ पे जो Differential Equation में Singular Solution जो होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इवन पार्शियल Differential Equation में मैंने बताया था आपको। तो Differential Equation में Singular Solution को हम कैसे यहाँ पता करते हैं और कैसे इस पे बेस्ड क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं, वो मैं आज आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं Singular Solution के बारे में, राइट। तो uh, सबसे पहले डेफिनेशन की बात करेंगे कि डेफिनेशन क्या होती है, Singular Solution होता क्या है। So a solution of a differential equation which does not contain any arbitrary constant. इसमें जो भी हमारे पास Singular Solution होता है उसके अंदर कोई भी कांस्टेंट नहीं होता है, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये होती है कि जो Singular Solution होता है वो कोई जनरल सॉल्यूशन से नहीं निकलता, राइट। या जनरल सॉल्यूशन में किसी पर्टिकुलर कांस्टेंट की वैल्यू पुट कर देते हैं, याद है ना। देखो जनरल सॉल्यूशन होता है फिर पर्टिकुलर सॉल्यूशन होता है, राइट। कभी भी जनरल सॉल्यूशन में किसी भी कांस्टेंट की वैल्यू रख देते हैं तो वो पर्टिकुलर सॉल्यूशन हो जाता है, राइट। पर ये जो Singular Solution होता है ना, ये दोनों से ही नहीं निकलता, ये अलग ही चीज़ होती है, राइट। तो पहली बात तो ये समझ में आए कि Singular Solution जो होता है उसको उसके अंदर कांस्टेंट नहीं होता है। दूसरी बात ये आती है कि वो जनरल सॉल्यूशन से नहीं निकलता या जनरल सॉल्यूशन में किसी कांस्टेंट की पर्टिकुलर वैल्यू रखने पर भी वो नहीं निकलता, right. Such extra solution is called है Singular Solution, है ना। तो इस टाइप का जो सॉल्यूशन होता है वो हमारे पास क्या होता है, Singular Solution होता है। अब आपके मन में सवाल उठेगा, सर निकालना कैसे, राइट। तो इसका एक प्रोसेस है, वर्किंग रूल है। तो वर्किंग रूल समझते हैं कि अगर हमारे पास कोई भी Differential Equation दे रखी है, राइट, है ना, यहाँ पे p का जो मतलब होता है वो dy by D x होता है। सुनिए ये बता दूं मैं, है ना, यहाँ पे p word use करेंगे, this p is known as a dy by d x, right. तो आपको अगर कोई भी हमारे पास इस टाइप की Differential Equation दे रखी है तो जो भी Differential Equation दे रखी है उसको आप f मान लीजिए, है ना, सबको साइड में ले लीजिए और क्या मान लीजिए, f मान लीजिए, एंड then इसको डिफरेंशिएट करिए विद रिस्पेक्ट टू p और बराबर जीरो पुट कर दीजिए, राइट। बराबर जीरो पुट करके फिर आपको यहां से इन दोनों से p को एलिमिनेट करना है, राइट। मतलब इससे और इससे p को एलिमिनेट करना है। जैसे p को एलिमिनेट करोगे जो सॉल्यूशन आएगा वो हमारे पास क्या होता है, Singular Solution होता है। अब इसको सॉल्व करने का एक तरीका और होता है। अभी इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन बताता हूं, उसके बाद उस तरीके पे भी आते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं। तो इसमें एग्जाम्पल देखिए, हमारे पास ये एग्जाम्पल दे रखा है और आपको इसका Singular Solution निकालना। तो मैंने आपको ये बताया था कि जब भी हमारे पास ऐसा क्वेश्चन दे रखा है तो हम इसको एफ मान लेंगे। क्या मान लेंगे इसको, एफ, राइट। तो ये आएगा हमारे पास नाइन पी वाई, मतलब सबको एक साथ ले लीजिए आप, है ना, सबको एक साथ ले लीजिए, माइनस का फोर Three minus y, right. हमने सबको एक साथ ले लिया, राइट। अब इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे with respect to p, clear है, है ना, बराबर p के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना, राइट, है ना। हमने बराबर इसको ले लिया और इसको जीरो ले लिया, राइट, है ना, क्योंकि ये टर्म को इधर लिया है, जीरो हो गया, इस पूरे को हमने एफ मान लिया, राइट। अब इसको डिफरेंशिएट करेंगे with respect to p, right, और ये पार्शियल डेरिवेटिव है तो सिर्फ इसका डिफरेंशिएशन होगा, मतलब ओनली पी का होगा, बाकी सबको ऐसे कॉन्स्टेंट ट्रीट किया जाएगा, राइट। तो ये आएगा हमारे पास eighteen p y minus two का होल स्क्वायर, भैया ये तो जीरो हो जाएगा, है ना, ठीक है, क्योंकि इसका हुआ तो ये कांस्टेंट की तरह है, राइट। अब इसको जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा student, p is equal to zero आएगा, राइट। यहाँ पर आप चेक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे एक तो y is equal to two आएगा और एक p is equal to zero आएगा, राइट। तो यहाँ पे हम p is equal, क्योंकि हमें तो यहाँ पे p की वैल्यू, p की वैल्यू निकाल के p को एलिमिनेट करना, राइट। तो हमारे पास यहाँ p की वैल्यू आ गई। अब ये वाला है और ये वाला, इन दोनों से हमें p को एलिमिनेट करना, राइट। तो यहाँ से p की वैल्यू मिली जीरो, ये उठा के इसमें रख दीजिए, राइट। तो जब ये p की वैल्यू उठा के जीरो यहाँ रखेंगे तो ये पूरी टर्म हमारे पास जीरो हो जाएगी। तो हमारे पास बचेगा सिर्फ ये बचेगा three minus y is equal to zero. तो भैया यहाँ से हमारे पास y की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री आ जाएगी, मतलब y is equal to three इसका क्या हो जाएगा, Singular Solution हो जाएगा। अब आपके मन में सवाल उठेगा कि y is equal to three इसका Singular Solution है, पर एग्जाम में अगर बाई चांस कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हैं, लाइक IIT-JAM एग्जाम दे रहे हैं या CSIR NET exam दे रहे हैं या फिर और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम जहाँ पर हायर मैथ्स पूछी जाती है, और ऐसा क्वेश्चन अगर हमें दे दे और Singular Solution निकालना है तो हम कैसे पता करेंगे। तो मैं शॉर्ट ट्रिक बताना चाहूँगा, जो भी हमारे पास ऑप्शन होगा वो ऑप्शन इसको क्या करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए, राइट। अब y is equal to three, आपके मन में सवाल उठेगा sir y is equal to three तो इसको जीरो कर रहा है, इसको थोड़ी कर रहा है, पर मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि y is equal to zero है और अगर इसको हम डिफरेंशिएट करें with respect to x, right, तो हम जानते हैं ये हमारे पास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, राइट। और हम जानते हैं ये p होता है, राइट। तो आपको क्या करना है, जहां पर y है वहां थ्री रखना और जहां p है वहां जीरो रखना। तो p की जगह जीरो रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, y की जगह थ्री रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा। पूरा इसको क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब y is equal to three इसका क्या होगा, Singular Solution होगा। अब इसको निकालने का एक दूसरा मेथड और होता है, पर यार वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है, तो मैं आपसे अवॉइड करने के लिए बोलूंगा कि वो मेथड अपने को अवॉइड करना, राइट। पर फिर भी आ, करना है तो समझना पड़ेगा, राइट। इसका एक और मेथड है और वो क्या होता है स्टूडेंट, यहाँ पे जब भी हमारे पास कोई क्वेश्चन दे रखा है, है ना, तो आ, कैसे करते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे ये हमारे पास f is f x y p हमारे पास कोई Differential Equation है, हम इसका सॉल्यूशन निकालेंगे और इसका सॉल्यूशन जो आएगा यहाँ पे फाइव एक्स वाई सी आ जाएगा, राइट। मान लीजिए इस Differential Equation को हमने सॉल्व किया, देखो Differential Equation को कैसे सॉल्व करना है आई टेप पे बता रखा है, राइट, है ना, हायर ऑर्डर Differential Equation है ना, first degree and higher order, sorry first order and higher degree differential equation का मैंने आई टेप पे जाके अच्छा खासा समझा रखा है, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, राइट। तो इस टाइप की जो भी Differential Equation होगी उसको हम सॉल्व करेंगे। तो जब भी हम Differential Equation सॉल्व करते हैं ऑब्वियसली कांस्टेंट आता है, राइट। अब क्या करना है आपको, ये हमारे पास आ गया सॉल्यूशन इसका। अब हमारे पास क्या आ गया स्टूडेंट, ये हमारे पास फाइव आ गया और ये अब हम क्या करेंगे, इस फाइव को डिफरेंशिएट करेंगे with respect to c, right.
ये आया, देन इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू सी, और इन दोनों से हम सी को क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे, राइट। मतलब इन दोनों से हम सी को क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे, और सी को एलिमिनेट करने के बाद जो सॉल्यूशन मिलता है वो हमारे पास क्या होता है, Singular Solution होता है। पर सुनिए, इस क्वेश्चन की सबसे बड़ी कॉम्प्लिकेसी ये है कि पहले आपको इस Differential Equation को सॉल्व करना पड़ेगा, राइट, एंड then फिर सी को एलिमिनेट करना पड़ेगा। और जो प्रीवियस मेथड था उसमें सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, राइट। उसको सीधा हम पी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके जीरो पुट करके पी को एलिमिनेट करके सॉल्व कर सकते थे, right. So this is the like drawback of this method. So student देखिए, इसी जो मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन बताया उसी को मैं इस मेथड से बताता हूँ कि कैसे यहाँ पे सॉल्व करते हैं। प्रीवियस मेथड से इसका answer y is equal to three आया था, तो इस मेथड से भी आंसर इसका y is equal to three ही आना चाहिए, राइट। तो चेक करते हैं कैसे करेंगे। सुन अगेन, सो सुन इस क्वेश्चन को देखिए आप कैसे सॉल्व करेंगे। जब हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है तो nine p square two minus y का whole square is equal to four, ये आएगा हमारे पास थ्री माइनस वाई, राइट। इस यहाँ पे पी की वैल्यू निकालेंगे तो ये क्या आएगा हमारे पास फोर बाई नाइन, है ना, three minus y upon two minus y, ये एक्चुअली होल स्क्वायर है, तो होल स्क्वायर आ जाएगा, राइट। एंड टोटल का अंडरूट ले लेंगे, राइट। जब इसका अंडरूट लेंगे तो हम जानते हैं सुन पी की वैल्यू हमारे पास क्या होता है, d y by d x होता है, राइट। तो हम जानते हैं सुन ये आएगा हमारे पास plus minus two by three and then आएगा root three minus y upon two minus y आ जाएगा। अब यहाँ पे वेरिएबल को सेपरेट कर लीजिए, राइट। तो ये वाई वाई डी वाई के साथ आ जाएगा, राइट। तो ये आएगा हमारे पास two minus y plus minus three by two, right, upon ये आ जाएगा हमारे पास three minus y, right, into d y is equal to d x हो जाएगा, राइट। एंड then इसको हम क्या करेंगे, सुन सेपरेट कर लेंगे, राइट। इसमें यहाँ पे क्या होगा, plus minus three by two, clear है, अपॉन अंडर रूट ऑफ ये वन को ऐड करेंगे और वन को सेपरेट करेंगे, right, under root three minus y into d y is equal to x plus c हो जाएगा। देन इसको इस क्या करेंगे, इसमें ये आएगा थ्री बाई टू, इसको अलग अलग जाएगा तो ये आएगा हमारे पास root three minus y minus one upon under root three minus y into d y, right, is equal to x plus c होगा, राइट। ये हमारे पास वैल्यू होगी। देन इसको हम क्या करेंगे, सुनिए यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन करेंगे और इंटीग्रेशन करके इसको सॉल्व करेंगे तो मैं आपको अगले स्टेप बताता हूँ। यहाँ पे हमारे पास इस तरह से इसकी वैल्यू हो जाएगी। देन इसका हम इंटीग्रेशन करेंगे तो three by two upon three by two आ जाएगा, ये minus one by two plus one upon minus one by two plus one, तो ये टर्म आ जाएगी एंड प्लस कॉन्स्टेंट आएगा। इसमें हम जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, right. X is equal to this is the answer, right. अब ये थ्री से थ्री तो कैंसिल हो गया और यहाँ पे ये बचा और ये सी इधर आएगा, तो ये हमारे पास क्या आएगा, आंसर आएगा, राइट। एक्स माइनस सी ले लीजिए यहाँ पे, है ना, क्योंकि प्लस सी तो कांस्टेंट, तो आप प्लस माइनस कुछ भी ले सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं, राइट, है ना। अब हम क्या करेंगे, इसमें दोनों तरफ इसका क्या करेंगे, चूंकि हम पावर हटाना चाहते हैं तो स्क्वायर कर लेते हैं, राइट। अब मैंने आपको बोला है कि जो भी हमारे पास सॉल्यूशन आता है, मान लीजिए ये हमारे पास क्या आ गया, इसका सॉल्यूशन आ गया, राइट। तो हम इसको क्या कर लेंगे, फाइव मान लेंगे, राइट। क्या कर लेंगे, फाइव मान लेंगे, राइट। तो ये आएगा हमारे पास एक्स प्लस सी का whole square minus y square three minus y आएगा। फिर मैंने आपको बोला कि जब भी जो भी हमारे पास सॉल्यूशन आएगा उस सॉल्यूशन को हम सी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, राइट। तो जब इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आएगा हमारे पास two x plus c is equal to zero.
क्लियर है, ये हमारे पास सॉल्यूशन आएगा। तो आप देख रहे हो सुनिए यहाँ पे हमारे पास x की वैल्यू होगी माइनस सी, राइट। अब मैंने आपको बोला कि जो भी हमारे पास वैल्यू आएगी उसको हम एल, मतलब c को एलिमिनेट करना, राइट। तो एक्चुअली यहाँ पे जहाँ पर भी c आ रहा है वहाँ माइनस एक्स रख देंगे, ज़्यादा अच्छा। मैं इसको ऐसा लिख दूँ यहाँ पे कि हमारे पास c की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, माइनस का एक्स आएगी, राइट, माइनस का एक्स आएगी। तो जहाँ पर भी c वहाँ माइनस एक्स रख दीजिए। तो सुनिए माइनस एक्स रखेंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और ये आएगा हमारे पास, और ये हम जानते हैं बराबर जीरो है, राइट। तो ये आएगा three minus y is equal to zero. तो सुनिए हमारे पास यहाँ y is equal to zero आया and y is equal to three आया, राइट। अब हम जानते हैं कि अब दोनों में से कौन सा सॉल्यूशन होगा, तो हम जानते हैं y अगर जीरो है तो यहाँ पे d y by d x is equal to भी जीरो होगा, और अगर ये हमने लिया तो ये भी हमारे पास d y by d x is equal to क्या होगा, जीरो होगा, राइट। और हम जानते हैं सुन ये p होता है, राइट, और इसको भी हम p मानते हैं, क्लियर है। तो अब देखना है कि कौन इसको जीरो कर रहा है, ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है कि ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो सुन ये जो है हमारे गिवन इक्वेशन को सेटिस्फाई, जो हमारी Differential Equation थी उसको ये सेटिस्फाई करेगा, ये नहीं करेगा। मैंने आपको बोला था कि जो भी Singular Solution आता है वो जो गिवन Differential Equation है, जो हमारे पास क्वेश्चन था, उसको ये सेटिस्फाई करेगा, ये नहीं करेगा। क्योंकि अगर जीरो और y की जगह जीरो और p की जगह जीरो रख दें, देखो मैं रखता हूं, है ना, ये सुनिए, देखो है ना, क्या करें, p की जगह जीरो रखो और y की जगह जीरो रखो, राइट। तो सुनिए ये तो जीरो हो जाएगा, पर ये हमारे पास बारह आ जाएगा, ये सेटिस्फाई नहीं होगा। पर हाँ, अगर y की जगह थ्री रखें और p की जगह जीरो रखें तो सुनिए ये जीरो हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, राइट। मतलब हमारे पास y is equal to three इसका क्या होगा, Singular Solution होगा, क्लियर है, ना कि हमारा x y is equal to zero होगा। मतलब y is equal to zero इसका Singular Solution नहीं होगा, y is equal to three इसका क्या होगा, Singular Solution होगा, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। अब बात करते हैं क्वेश्चन पे आता है, राइट। मान लीजिए जैसे ये हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है और आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना, राइट, बराबर है, राइट। तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे? वैसे मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ऐसे क्वेश्चन को शॉर्ट ट्रिक से कर सकते हैं। आपको क्या करना है, वैल्यू उठा के रखनी है यहाँ पे, राइट। जैसे y is equal to one है तो हम जानते हैं कि d y by d x मतलब p जो आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, जीरो आएगा। दोनों उठा के रखो तो y की जगह वन रखोगे तो ट्वेंटी सेवन, ये जीरो, तो स्टूडेंट ये इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। इस टाइप से ये भी इसको सेटिस्फाई, यहाँ भी p की वैल्यू जीरो आएगी, ये भी इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा। इस टाइप से यहाँ भी p की वैल्यू जीरो आएगी तो ये दोनों इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहे। पर सुन अगर यहाँ बात करें तो यहाँ पे इसको d y by d x निकालेंगे तो ये जीरो आएगा, तो सुन ये p हमारे पास आ रहा है, सुन ये भी जीरो हो रहा है, ये भी जीरो हो रहा है, दोनों रखेंगे तो पूरा जीरो हो रहा है, मतलब ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है, that's why D option is correct. ये ट्रिक से कर सकते हैं, पर अगर हमें एग्जाम में करना है तो भैया फिर तो मेथड फॉलो करना पड़ेगा, राइट। तो आ, कैसे करेंगे सुन ध्यान दीजिए, हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको f मान लेंगे, राइट। क्या होगा सुन, eight a p cube minus twenty seven y is equal to zero होगा। हम अब हम क्या करते हैं सुन, इसका डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू पी। तो सुनिए कितना आएगा हमारे पास, ये आएगा twenty four a p square is equal to zero होगा। तो सुनिए यहाँ से हमारे पास पी की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये p की वैल्यू जीरो उठा के यहाँ रख दीजिए, राइट। तो जब इसको रखेंगे तो सुनिएगा zero minus twenty seven y is equal to zero होगा, तो y is equal to zero यहाँ पे क्या आएगा, इसका Singular Solution हो जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं, राइट। अगला क्वेश्चन पे आता है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, आपसे पूछा जा रहा है कि find the singular solution of this, right. तो सुन ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, अगेन वही हम यहाँ पे इसको एफ मान लेंगे, है ना। क्या होगा सुन, एफ पी माइनस लॉग क्या आएगा यहाँ पे p x minus y, right. इसमें आपको बोला इसको पी के रेस्पेक्ट पर डिफरेंशिएट कर दीजिए, राइट। तो ये आएगा वन और लॉग का करेंगे तो one upon p x minus y और पी का होगा वापस एक्स, तो इसमें यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, राइट, है ना। और इसको हम बराबर जीरो रख देते हैं, क्लियर है। जब इसको जीरो रखेंगे तो इसमें आएगा x p x minus y is equal to one, उधर चला या उसको उधर ले लीजिए, राइट। हमें यहाँ पे पी की वैल्यू निकालनी, तो x is equal to student ये क्या आएगा, पी एक्स माइनस वाई आ जाएगा, राइट। तो आप यहाँ पे क्या करिए, ये y इधर ले लीजिए, तो हमारे पास p की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, x plus y upon x आ जाएगा, राइट, है ना, क्योंकि ये y इधर आएगा और x divide करेंगे। अब हमें क्या करना है स्टूडेंट, इससे और इससे p को एलिमिनेट करना है, तो स्टूडेंट p की वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए, हम जानते हैं बराबर जीरो, राइट। ये p की वैल्यू उठा के यहाँ रखिए, तो स्टूडेंट क्या आएगा, ये x plus y upon x आएगा, क्योंकि हमने p उठा के यहाँ रखा, माइनस का लॉग स्टूडेंट ये वैल्यू उठा के यहाँ रखेंगे, तो स्टूडेंट ये p की वैल्यू क्या है हमारे पास, x plus y upon x into x, है ना, p x, right, minus y, right. तो आप देख रहे हो एक्स एक्स तो कैंसिल हो गया, क्लियर है ना, और बराबर जीरो आ रहा है यहाँ पे, क्लियर है। नाउ बात करेंगे स्टूडेंट, तो हमारे पास ये आएगा x plus y upon x आ रहा है, राइट। और देखो ये ये एक्स एक्स ये वाई से वाई भी कैंसिल हो रहा है, राइट। तो यहाँ पे सिर्फ बचेगा हमारे पास माइनस का लॉग एक्स बचेगा, राइट। भैया देखो एक्स एक्स कैंसिल हो गया, तो ये x plus y minus y, तो वाई से वाई कैंसिल हो गया, राइट। अब हम क्या करेंगे सुनिए, एक्स उधर ले लीजिए आप, है ना, तो हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, मैं इस लॉग एक्स को उधर ले लेता हूँ, राइट। तो ये आएगा हमारे पास x plus y upon x is equal to log x हो जाएगा, राइट। तो सुनिए आएगा हमारे पास x plus y is equal to x log x हो जाएगा। Then ये y x उधर लेके जाए क्योंकि हमें y की वैल्यू निकालनी है, राइट। तो ये आएगा x log x minus x, हमारे पास क्या होगा, इसका Singular Solution होगा। तो बी ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। और एक तरीका और है कि यहाँ पे सेटिस्फाई करा के चेक कर लीजिए कौन सेटिस्फाई कर रहा है, वो हमारा आंसर हो जाएगा, राइट। तो ये दोनों तरीके जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि Singular Solution क्या होगा। So student thank you so much for watching me. और कैसी लगी मेरे क्लास प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, और लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that कि आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें। ये मेरी लास्ट में वीडियोस हैं। सुन ये मेरा नया चैनल जिसमें मैं बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ एप्टीट्यूड पे and IIT-JAM, CSIR NET, GATE exam पे, तो आप जाके देख सकते हैं। इसमें ये मेरा आ, पुराना चैनल जहाँ पर Differential Equation की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जहाँ पर हर टॉपिक Differential Equation का मैंने अपलोड कर रखा वो सब यहाँ पे देखेगा। और ये मेरा नया चैनल है, ये मेरा पुराना channel, right. So thank you so much for watching me, bye bye.